Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. UPSSSC से lower pcs 2019 की जो वैकेंसी आई थी, इसका जो मेंस का एग्ज़ाम था, तो आज इसका जो मेंस का प्रथम पाली का एग्ज़ाम था वो हो गया है, जिसमें रीजनिंग पूछी गई थी और जीएस के क्वेश्चन थे। और अभी दूसरी पाली का जो एग्ज़ाम है वो चल रहा है। तो हम बात करेंगे यहाँ पर पहली पाली में कि जो पेपर था वो कैसा आया, उसका लेवल क्या था, और इसकी आंसर की की अगर बात करें तो आंसर की आपको दोनों पालियों की शाम तक मिल जाएगी। तो अभी हम देखने वाले हैं कि इसके जो पेपर का लेवल था वो कैसा था और इसमें कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे। तो जो lower pcs का मेंस के पेपर की बात की जाए कि किस प्रकार का पेपर रहा है, तो 25 क्वेश्चन जो आपके रीजनिंग के थे वो अच्छे लेवल के जो रीजनिंग के क्वेश्चन थे वो ठीक लेवल के थे। ऐसा नहीं कह सकते कि बहुत ही आसान थे, ठीक लेवल के जो रीजनिंग के क्वेश्चन थे वो थे। और बात करें अगर जीएस की, तो पहली पाली में जो पेपर हुआ है टोटल 100 नंबर का था, जिसमें से आपके 75 जो क्वेश्चन हैं वो जीएस के पूछे गए हैं। तो जिसमें आपका कंप्यूटर वगैरह ये सारी चीज़ें शामिल हैं। ऐसा नहीं है कि आप बोलें कि कंप्यूटर के तो अलग से थे, तो कंप्यूटर वगैरह ये सारी चीज़ें मिला के टोटल 100 क्वेश्चन थे, जिसमें 25 रीजनिंग के भी थे। तो अब बात करते हैं कंप्यूटर की, तो कंप्यूटर के क्वेश्चन भी ठीक ठाक पूछे गए हैं, अच्छे थे, और ऐसा नहीं कि बहुत हार्ड पूछ लिए गए हों, बिल्कुल एकदम मीडियम लेवल के जो कंप्यूटर के सवाल थे वो पूछे गए हैं। और जीएस में, तो जीएस में कह सकते हैं कि ज़्यादातर जो क्वेश्चन थे वो आसान थे। ज़्यादातर जो क्वेश्चन पूछे गए हैं जीएस में वो आसान थे। आसान क्यों? क्योंकि ये मेंस का पेपर था, प्री का पेपर नहीं है कि बहुत से बच्चों को आना चाहिए। इसमें आप सभी जानते हैं ऐसे बच्चे क्वालिफाई करके गए हैं जिन्होंने प्री का एग्ज़ाम पास किया है। तो जब आपने प्री का एग्ज़ाम पास किया है तो आपका लेवल भी अच्छा खासा होगा, और उस आधार पर यहाँ पर कह सकते हैं कि मेंस के पेपर में जो जीएस है वो उतनी ज़्यादा हार्ड नहीं है। अगर कहें कि बहुत ज़्यादा हार्ड पेपर था तो उतना ज़्यादा हार्ड जीएस नहीं पूछा गया। तो आप अगर इस पेपर को रखना चाहें तो इजी टू मॉडरेट में रख सकते हैं। हालांकि ज़्यादातर जो क्वेश्चन है वो इजी ही पूछे गए हैं, और इसमें यूपीजी के भी आपका अच्छा खासा पूछा गया है, अच्छा खासा यूपीजी के पूछा गया है, कंप्यूटर भी ठीक ठाक क्वेश्चन पूछे गए हैं। मतलब हर पोर्शन से जो आपके क्वेश्चन हैं वो पूछे गए हैं। करंट के भी बहुत से, मतलब लेटेस्ट करंट जो आपका 2-3 महीने का होता है वो ज़्यादा पूछा गया है। अगर आप 6 महीने 7 और एक महीने सॉरी एक साल का सोच रहे हैं तो वहाँ तक का करंट जो है थोड़ा कम पूछा गया है। जो आपका लेटेस्ट 3-4 महीने का लेटेस्ट जो करंट था वो यहाँ पर ज़्यादा पूछा गया है। जैसे कि आपसे एक क्वेश्चन करंट में पूछा गया है कि जो आपकी वैक्सीन्स है इसमें से कौन सी डीएनए पर आधारित है और बाकी सब आरएनए पे हैं, तो उसमें ऑप्शन दिए थे कोविशील्ड, कोवैक्सीन, ये सारी चीज़ें। और ओलंपिक से आपका क्वेश्चन पूछा गया कि किसने 2 पदक जीते हुए हैं भारतीय महिला ने, तो मतलब जो अभी हाल ही का करंट था वो इसमें ज़्यादा पूछा गया है। तो ओवरऑल अगर पेपर की बात की जाए कि जो पहली पारी का पेपर हुआ है तो पहली पाली में जो आपका ओवरऑल पेपर था वो कैसा रहा है, तो अगर बात की जाए कैसा रहा है तो इजी टू मॉडरेट रहा है। कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जिनको करने में बच्चों को समस्याएं आई हैं, ऐसा नहीं है कि सारे क्वेश्चन आसान थे, कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिनको, और सभी को ऐसा ही होता है, कोई क्वेश्चन आपके लिए कठिन होगा तो वो किसी दूसरे विद्यार्थी के लिए हो सकता हो ईजी हो, क्योंकि उसने पढ़ा है इसलिए उसे ईजी लग रहा है, और आपने नहीं पढ़ा है इसलिए आपको हार्ड लग रहा है। तो अगर ओवरऑल बात की जाए तो ईजी टू मॉडरेट में आपका जो ये प्रथम पाली का पेपर है वो रहा है। और इसकी आंसर की जो है वो आपको शाम तक मिल जाएगी। और इसका जो पेपर है आपको हमारे टेलीग्राम के चैनल जो दिया हुआ है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आपको शाम को पेपर भी मिल जाएगा। और अगर आपने पेपर नहीं दिया है ये वाला तो आप इस पेपर को सॉल्व करें और देखें कि आपसे कितना आ रहा था या कितना बन रहा था। ठीक है, तो थैंक यू, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.